Aaj kya pakayen, जब कुछ समझ ना आए तो ये डिश बनाए ना। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Anaya's food Valley, welcome to all my viewers. तो जी कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही लजीज काले चने शोरबे वाले, वो भी चावलों के साथ सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार और यूनिक सी recipe है, बहुत ही अच्छी बनके तैयार होगी। जब आप इस तरीके से शोरबे वाले चने बनाएंगे तो आप पायों के शोरबे को भी भूल जाएंगे। बहुत ही अमेजिंग सी डिश है और बहुत ही क्विक recipe है। गर्मियों में तो चनों का टेस्ट ही बहुत आला होता है। तो चलें फिर चलते हैं इसकी मेकिंग की तरफ। लेकिन मेकिंग से पहले kindly like, share and subscribe my channel. तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने 500 ग्राम काले चने ले लिए थे। मेरे पास मोटे चने हैं, इन्हें मैंने तकरीबन 3 से 4 घंटे पहले जो है ना भिगो दिया था पानी में। तो ये काफ़ी हद तक जो है सॉफ्ट हो चुके हैं और साइज़ में भी डबल हो चुके हैं। अब ये अच्छे से कुक भी हो जाएंगे और सॉफ्ट भी बहुत जल्दी हो जाएंगे, इसलिए इनको भिगोना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अब चलते हैं इनके मसाले की तरफ। तो यहाँ पे जो मैंने बेसिक चीज़ें ले ली हैं वो कुछ इस तरह से हैं। यहाँ पे मैंने 5 से 6 प्याज ले लिए थे मीडियम साइज़ के, जिन्हें मैंने इस तरीके से मोटे मोटे कट कर लिया है इस तरीके से। एक बड़े साइज़ का टमाटर था और यहाँ पर एक लहसुन का पूरा बंच तो होता है, मैंने वो ले लिया था इस तरीके से। उसके अलावा 2 टेबलस्पून यहाँ पे अदरक और सब्ज़ मिर्चों का मैंने ग्राइंड करके पेस्ट बना लिया था इस तरीके से। अदरक को हम इसमें पेस्ट बना के यूज़ करेंगे। उसके अलावा 1 टेबलस्पून भर के नमक है और 1 टेबलस्पून यहाँ पे पिसी हुई लाल मिर्चें हैं, हाफ टेबलस्पून यहाँ पे हल्दी है और 1 टेबलस्पून यहाँ पे पिसा हुआ गरम मसाला है। उसके अलावा मेरे पास यहाँ पे साबुत गरम मसाला है, ज़ीरा है, काली मिर्च है और थोड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा है। 1 टेबलस्पून के करीब ज़ीरा और 8 से 9 काली मिर्चें हैं। इनसे हम ज़बरदस्त सा मसाला रेडी करेंगे। हम काले चने जो है वो कुकर में तैयार कर रहे हैं क्योंकि कुकर में अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं, तो इसीलिए हम इसे कुकर में बना रहे हैं। आप चाहें तो इसको देचके में भी तैयार कर सकते हैं। अब जिस पानी में मैंने इसे सोक करके रखा था वही पानी साथ में इसके डाल दिया है। अब सारे खड़े मसाले इसमें इस तरीके से ऐड कर देंगे। प्याज, टमाटर, लहसुन सब चीज़ें इस तरीके से डाल देंगे। उसके बाद जो हमने बाकी सारे मसाले लिए थे वो भी सारे इसमें इस तरीके से ऐड कर देंगे। सिर्फ हमने ज़ीरा और काली मिर्च अब इसमें नहीं डाली है। उसके अलावा 2 से 2.5 गिलास पानी इसमें डाल देंगे। उसके बाद इसको कवर कर देंगे और तकरीबन आधे घंटे के लिए इसको हम वेट लगाएंगे जब तक हमारे चने अच्छे से कुक नहीं हो जाते। आधे घंटे के वेट के अंदर ही अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो यहाँ पे सीटी चलना स्टार्ट हो चुकी है। अब हम टाइम नोट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए तकरीबन आधा घंटा हो चुका है। तो अब हम कवर हटाते हैं और हमारे चने चेक करते हैं कि गल चुके हैं। मसाला तो सारा अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। इसको चम्मच की मदद से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए सारा मसाला जो है अच्छे तरीके से मैश हो चुका है। ये कुकर में वेट लगाने से इसका यही फ़ायदा है कि सारा मसाला अच्छे से मैश हो जाएगा और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। और यहाँ पे चने भी देखें अच्छे से जो है हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी काफ़ी गर्म है तो ये देखें चने जो है काफ़ी अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब मैं इसको किसी और बर्तन में शिफ्ट कर लूँगी, आप चाहें तो इसी में बाकी प्रोसीजर कर लें। तो अब मैंने इसको इस बर्तन में निकाल लिया है। अब चम्मच की मदद से मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। तकरीबन 1 से 2 मिनट लगेंगे और सारा मसाला जो है अच्छे से मैश हो जाएगा। आपने चम्मच से अच्छे तरीके से इसको मैश कर लेना है।
कोई भी चीज़ नज़र नहीं आनी चाहिए, क्योंकि हम इसकी जो शोरबा है बिल्कुल प्लेन चाहिए, क्योंकि अगर इसमें टमाटर प्याज ऐसे खड़े खड़े नज़र आएंगे तो शोरबा फिर वो अच्छा नहीं लगता। तो इसीलिए आपने चम्मच की मदद से अच्छे से मैश करना है। तो 1 से 2 मिनट लगेंगे और सारा अच्छे से मैश हो जाएगा। और यहाँ पे देखें सारा मसाला जो है वो अच्छे से मैश हो चुका है। अब यहाँ पे मसाला अच्छे से मैश हो चुका है। तो अब हम इसमें तकरीबन 1 कप के करीब ऑयल ऐड कर देंगे इस तरह से, और इसकी अच्छे तरीके से 5 से 10 मिनट के लिए भुनाई कर लेंगे ताकि किसी भी मसाले का इसमें कच्चापन बाकी ना रहे। इसलिए इसको अच्छे तरीके से हम 5 से 10 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। ये चने इस तरीके से भी बहुत मज़ेदार लगते हैं। इनकी भुनाई के बाद अगर आप इसे वैसे खाएंगे तो तब भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, लेकिन क्योंकि मैं यहाँ पे शोरबे वाले बना रही हूँ तो मैं इसमें बाद में पानी ऐड करूँगी। अब यहाँ पे जो मैंने ज़ीरा, काली मिर्ची और दालचीनी का टुकड़ा रखा था उसे मैंने पीस लिया और अब मैं इसको इसमें ऐड कर दूँगी। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा भुनाई के दौरान डालने में। अब इस मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए और भूनेंगे। तो आप देखिएगा कि कितनी खूबसूरत खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए जी तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं और चने अच्छे से हमारे भुन चुके हैं। ऑयल जो है वो सेपरेट होना शुरू हो चुका है और मसाला जो है वो सेपरेट हो रहा है। तो इसका मतलब यही है कि हमारे चने अच्छे तरीके से भुन चुके हैं और देखें कितने खूबसूरत लग रहे हैं। तो अब हम इस पॉइंट में इसमें जो है पानी शामिल कर देंगे। यहाँ मैं तकरीबन 2 गिलास के करीब पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। आपने जितना शोरबा रखना है, जितना आपको पसंद है, आप उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से और इसको तकरीबन कवर करके हम 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि शोरबा भी इसमें अच्छे से कुक हो जाए। तो यहाँ पे तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और बहुत ही खूबसूरत और टेस्टी से हमारे काले चने शोरबे वाले बनके तैयार हो चुके हैं। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं और कितना ज़बरदस्त इनमें कलर आया है। आप यकीन करें, आप जब इस recipe के ज़रिए घर पर ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छे बनके तैयार होंगे। अब हम इसमें सब्ज़ मिर्चें और धनिए से गार्निशिंग कर देंगे, पिसा हुआ गरम मसाला ऐड कर देंगे और इसको 5 मिनट का हम दम देंगे ताकि इसके अंदर और अच्छा फ्लेवर आ जाए। फिर मैं आपको इसको सर्व करके दिखाऊंगी कि कितने खूबसूरत से हमारे चने बनके तैयार हुए हैं। ये देखें, दूसरी तरफ मैंने इनके साथ बॉयल्ड राइस बनाए हैं, वाइट राइस हैं और बहुत ही औसम बने हैं। ये देखें किस कदर खिले खिले बनके तैयार हुए हैं। मैं यहाँ पे इनको चावलों के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको नान के साथ सर्व करें या तिलों वाला कुलचा हो तो बहुत ही अमेजिंग लगेगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखें चावल किस कदर खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं। तो अब मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले चावलों को डिश आउट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले ली है, इसमें पहले हम चावल डाल देंगे और मुझे यकीन है कि मेरी सर्विंग के दौरान ही आपके जो है ना मुंह में पानी आ रहा होगा। तो इस तरह से हमने चावल सर्व कर दिए हैं। तो अब इसके ऊपर थोड़ी सी इस तरीके से धनिया से गार्निशिंग कर देंगे और थोड़े से जो है ना साइड पे प्याज के लच्छे लगा देंगे इसके ऊपर ताकि ये और ज़्यादा खूबसूरत लगे।
चावल हमारे सर्व हो चुके हैं। अब चलते हैं अपने मज़ेदार से चनों की तरफ। तो आप देखें अल्हम्दुलिल्लाह कितने खूबसूरत और मज़ेदार से हमारे चने लग रहे हैं। तो आप जब इस तरीके से किसी को सर्व करेंगे अपने प्यार और खलूस के साथ तो वो एक और प्लेट खाने पे मजबूर हो जाएगा। तो इंशाल्लाह जब आप इस recipe को ट्राई करेंगे तो आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। तो आप इसे घर पे जब भी ट्राई करें मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपके काले चने कैसे बनकर तैयार हुए हैं। और जब आप इसको बनाएंगे तो आपके घर वाले पाए के शोरबे को भी भूल जाएंगे कि इतने टेस्टी और डिलीशियस से बनकर ये तैयार हुए हैं। तो ये प्यारी सी प्लेट मेरे प्यारे प्यारे से व्यूवर्स के लिए। और मुझे आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स मुझे कहाँ से देख रहे हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये recipe ज़रूर पसंद आई होगी। Recipe अच्छी लगा करे तो प्लीज़ काइंडली लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, because we need your support guys. और हमें इसी तरीके से फॉलो करें और मेरे चैनल को इसी तरीके से मज़ीद प्यार दें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।